हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई यूटूब चैनल कुकिंग वित एंजल में आप सभी का स्वागत है आज मैं आप सभी के लिए एक स्नैक्स की यम्मी डिलिशियस रेसिपी लाई हूँ जो है प्रेड रोल की रेसिपी इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक बारिक कटा हु अब मैं यहां कर रही हूंगे इसको ओन और पैन में डाल रही हूं दो चम्मच रिफाइन आप चाहे तो घी या कोई भी ऑईल यूज कर सकते हैं अब मेरा पैन गरम हो चुका है मैंने इसमें डालाया आदा चम्मच जीरा और अब जीरे को अच्छे से रोस्ट कर लूँग हमारा फ्लेम मीडियम तो लो ही रहेगा अब मैं इसमें एट करूंगी एक बार इक कटा हुआ प्यास और इसे अच्छे से बुन लूँगी जब तक यह हलका सा लाइट ब्राउन कलर का ना हो जाए अब मैं इसे स्टर करते हुए अच्छे से सौटे कर लूँगी मीडियम त मैं इसमें एट करूंगी एक चम्मच अद्रक और हरी मिर्च का पेस्ट और आधी चम्मच लहसन का पेस्ट आप चाहे तो साबुत हरी मिर्च लहसन भी डाल सकते हैं बट मैंने यहा पेपेस्ट यूज़ किया है अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी उसके बाद मै मीडियम फ्लेम पे ही अपने मसाले एड़ करूँगी जिसमें मैं डालूँगी एक छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच लालमेच पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर अब मैं अज़ च्छे से मैसालो को मिक्स कर Likeårald के साथ और उसके बाद इस में एड़ करूँगी दो उबले हुए Mashed आलू आप मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी, आलू को मसालो के साथ ताकि जो हमारा आलू है तोड़ा अच्छे से साटे में भूनु भी जाए और अच्छे से मसालों के साथ कोड़ी हो जाए अच्छे से मिक्स हो चुका है पर मैं थोड़े देर इसे और अच्छे से भूनूंगी ताकि जो कच्छा फ्लेवर है वह आलू अब इसमें मैं अच्छे से धनिया को मिक्स कर दूंगी आलू के जो मिश्रन है हमारा अब इसे हम थोड़े दर के लिए ठंडा होने देंगे तब तक हम अपने ब्रेट के स्लाइसिस के जो कोने हैं उन्हें कट कर लेंगे चाकू के हल्थ से अब यहां पर देख रहे हैं कि मैं ब्रेट के सारे कोनों को कट कर लूँगी यहां पर मैं सारे इस ब्रेट के जो स्लाइसिस हैं गाइस वो कट कर चुके हैं उनके कोने को इसलिए हम कट करते हैं क्योंकि जब हम इसे बाइडिंग कर देतें हैं तो यह इसके say whenmay को कट कर देते हैं आप कोनियों को चाहे तो चाहे तो चाहे के साथ या फिर इस का कर नाकिया आप रख सकते हैं फिर फिरच में उसके बाद मैंने यहां चीज के स्लाइस को लिया है इसे भी मैं चाकू से छोटे-छोटे टुकडो में कर दूँगी आप चाहें तो यहां चीज का क्यूब लेके उसे भी क्रेश करके यूज कर सकता है अब मैंने यहां प्लेट में एक लिया पानी और दोनों तरफ से ब्रेट को पानी में डीप करके फिर मैं इसे स्क्वीच करूँगी अच्छे से उसके बाद इसमें जो हमारा मिश्रेन पोट करके प्रेस करके ताकि जो हमारे आलू है वह फ्राइ करते वक्त बाहर ना निकले जब हम पानी अच्छे से स्क्वीच कर लेंगे तब यह स्टिक हो पाएगा नहीं तो यह स्टिक नहीं होता है तो इस बात का आप खास ध्यान रखें यहां पर मैंने अच्छे से अब सारे जो अपने ब्रेट थे उसके रोल बना लिये हैं आप देख रहे हैं मैं इसे स्क्वीच करके अच्छे से प्रेस करके ब्रेट रोल बना रहे हूं आप भी वैसे ही बनाएं और पानी में ज्यादा दे तक हमें ब्रेट को सोक नहीं करना नहीं तो ब्रेट टूट जाएगा और स्क्वीज करते वक्त ये ध्यान रखना ज्यादा प्रेशर नहीं देना है नहीं तो भी ब्रेट टूट जाएगा तो आप इस बात का ध्यान रखे अब यहाँ पे जो हमारी bread rolls है वो अच्छे से तयार हो चुकी है अब मैं यहाँ पे करूंगी gas को high flame पे on उसके बाद कड़ाई रखूंगी उसमें डालूंगी तेल यहाँ पे मैंने करीब 5-6 चमज तेल डालें क्योंकि मुझे 4-5 ब्रेड रोल बनाने है आप अपने fry के हिसाब से तेल लूज कर सकते है यहाँ पे मेरी कड़ाई हो चुकी है heat अब मैं इसमें आड़ करूंगी bread rolls और अपने flame को फिर कर दूंगी medium flame पे bread roll डालने के बाद हमें flame को medium कर देना है नहीं तो हमारा bread roll जल जाएगा अब मैं इसे medium flame पे अच्छे से fry कर लूगी दोनों तरफ से यहाँ पे मेरे bread roll फ्राई हो चुके है अब मैं इसे प्लेट में निकाल लूगी और उसके बाद इसको हरी चटनी और टमाटो केचप के साथ सर्फ करेंगे यह बहुत ही crispy और बहुत ही cheesy था thank you for watching my video please like, share and subscribe